नमस्कार मित्रों, जैसा कि दीनदयाल उपाध्याय गोरखपुर विश्वविद्यालय गोरखपुर की बीएड प्रथम सेमेस्टर की परीक्षाएँ प्रारंभ हो चुकी हैं और उसमें से दो पेपर, फर्स्ट पेपर और सेकंड पेपर हो चुके हैं। दोनों प्रश्न पत्रों के आंसर की मैं जारी कर चुका हूँ Study By Virendra sir के माध्यम से। आप उसे परीक्षा बाद मिला लीजिए। उससे पहले third paper childhood and growing up, बाल्यावस्था और विकास से संबंधित संभावित महत्वपूर्ण प्रश्नों को मैं आपके समक्ष लेकर आया हूँ। तो आइए बिना देर किए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, मनोविज्ञान को आत्मा के विज्ञान के रूप में किसने प्रतिपादित किया? सही उत्तर आपके समक्ष है, प्लेटो एवं अरस्तु ने। दूसरा प्रश्न है, वंशानुक्रम को परिभाषित कीजिए। तो वंशानुक्रम माता पिता से संतान को प्राप्त होने वाले गुणों का नाम है। तीसरा प्रश्न है आपके सम्मुख, दर्शन मनोविज्ञान की उत्पत्ति किस शास्त्र या विषय से हुई है? तो दर्शन शास्त्र से हुई है। प्रश्न संख्या चार है, मनोविज्ञान को चेतना के विज्ञान के रूप में किसने प्रतिपादित किया? इसका उत्तर है जेम्स सली तथा विलियम जेम्स ने मनोविज्ञान को चेतना के विज्ञान के रूप में प्रतिपादित किया। तो यहाँ मैं पीडीएफ के माध्यम से यह विद्या क्वेश्चन बैंक से मिला हुआ है और यहाँ तक बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, आप इसे देख लें। आइए पांचवें प्रश्न को देखते हैं। पांचवा प्रश्न है, शिक्षा मनोविज्ञान से क्या अभिप्राय है? तो शिक्षा मनोविज्ञान से जो अभिप्राय की बात है वह यहाँ पे देखिए दिया हुआ है। शिक्षा मनोविज्ञान ज्ञान, शिक्षा मनोविज्ञान मनोविज्ञान की वह शाखा है जो शिक्षा संबंधी समस्याओं के विवेचन, विश्लेषण तथा समाधान पर चिंतन करती है। कोलेस्निक महोदय के अनुसार मनोविज्ञान के अनुसंधानों तथा सिद्धांतों का शिक्षा के क्षेत्र में प्रयोग ही शिक्षा मनोविज्ञान है। तो आप इस परिभाषा को याद रख लें। आप डिस्क्रिप्टिव प्रश्न लिखते समय अगर शिक्षा मनोविज्ञान को परिभाषित करने की बात आएगी तो वहाँ भी कर लेंगे, और यदि यह परिभाषा ही पूछ ले किसकी है तो कोलेस्निक महोदय की है। छठा प्रश्न है, मनोविज्ञान का अर्थ है। तो मनोविज्ञान एक ऐसा विज्ञान है जो न केवल मानव वरन पशुओं के सामान्य व्यवहार का भी अध्ययन करता है तथा इस अध्ययन के अंतर्गत व्यवहार के उन समस्त पहलुओं को सम्मिलित किया जाता है जो व्यक्ति के मानसिक, शारीरिक एवं संवेगात्मक पक्ष से प्रभावित होते हैं। तो आप इस मनोविज्ञान का भी अर्थ यहाँ देख सकते हैं। और सातवां प्रश्न है, मनोविज्ञान मनोविज्ञान व्यवहार का धनात्मक विज्ञान है, किसने कहा? तो प्रसिद्ध व्यवहारवादी वाटसन महोदय ने कहा। और आप ये भी याद रखें कि अगर पूछे निम्न में से प्रमुख व्यवहारवादी कौन है तो वाटसन महोदय हैं और इन्हें व्यवहारवाद का जनक भी कहा जाता है और इन्होंने मनोविज्ञान को व्यवहार का धनात्मक विज्ञान कहा है। आठवां प्रश्न है, बाल्यावस्था को जीवन का अनोखा काल किसने कहा? तो बाल्यावस्था को जीवन का अनोखा काल कोल एवं ब्रूस महोदय ने कहा था। किशोरावस्था की आवश्यकताओं को मुख्यतः कितने और कौन-कौन से भागों में बांटा जा सकता है? तो तीन भागों में किशोरावस्था की आवश्यकताओं को बांटा जा सकता है, शारीरिक, मनोवैज्ञानिक, सामाजिक। प्रश्न संख्या दस है, किशोरावस्था वह अवस्था है जिसके द्वारा एक विकासमान व्यक्तित्व बाल्यावस्था से प्रौढ़ावस्था तक पहुंचता है, किसका कथन है? तो यह प्रसिद्ध मनोवैज्ञानिक कोलेस्निक महोदय का है। प्रश्न संख्या ग्यारह को देखा जाए, प्रश्न संख्या ग्यारह है, अभिवृद्धि और विकास में दो प्रमुख अंतर बताइए। तो जो प्रमुख दो अंतर आपके समक्ष है, विकास अति व्यापक शब्द है और अभिवृद्धि अत्यंत सीमित है। और दूसरा, विकास का प्रत्यक्ष मापन नहीं हो सकता जबकि अभिवृद्धि को प्रत्यक्ष माप सकते हैं। यानी कि जो विकास है अति व्यापक शब्द है, उसे हम माप नहीं सकते प्रत्यक्षतः, जबकि अभिवृद्धि में लंबाई, आकार, भार आदि में जो परिवर्तन होता है उसे माप सकते हैं, तो वह अभिवृद्धि के अंतर्गत आता है। तो दो अंतर आपके समक्ष है। प्रश्न संख्या बारह है, किशोरावस्था से संबंधित स्टेनले हॉल का प्रसिद्ध कथन क्या है? या ऐसे पूछे कि स्टेनले हॉल ने कौन सी परिभाषा दी है, तो किशोरावस्था बड़े बल, तनाव, तूफान एवं संघर्ष की अवस्था है। किसने कहा? तो स्टेनले हॉल महोदय ने कहा था। अगला तेरहवां प्रश्न है, अंतर्दर्शन विधि क्या है? उत्तर, यह एक ऐसी विधि है जिसमें व्यक्ति स्वयं अपनी मानसिक स्थिति का अवलोकन करता है, अपनी स्वयं की मानसिक क्रियाओं का निरीक्षण करता है तथा अपनी अनुभूतियों का स्वयं ज्ञान प्राप्त करता है। यह अंतर्दर्शन विधि है। आइए प्रश्न संख्या चौदह को देखें। अभिवृद्धि एवं विकास के दो प्रमुख सिद्धांत बताइए। तो अभिवृद्धि एवं विकास के दो प्रमुख सिद्धांत हैं। पहला है विशिष्ट क्रम का सिद्धांत तथा दूसरा है समान प्रतिमान का सिद्धांत। पंद्रह नंबर प्रश्न है, शिक्षा वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा व्यक्ति के व्यवहार में परिवर्तन किया जाता है, किसने कहा? तो यह उत्तर प्रसिद्ध, यह परिभाषा प्रसिद्ध मनोवैज्ञानिक शिक्षाविद जेम्स ड्रेवर महोदय का है। प्रश्न संख्या सोलह है, किशोरावस्था की आयु सीमा क्या है? तो किशोरावस्था की आयु सीमा बारह से अट्ठारह वर्ष है। यहीं से आप शैशवावस्था जन्म से छः वर्ष और यदि पूछे बाल्यावस्था तो छः से बारह वर्ष होता है। आप इसे तैयार करें, यहीं से प्रश्न बनेंगे। आइए अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न थोड़ा धुंधला आया है क्योंकि कलरफुल है, इसलिए बहुत क्लियर नहीं आया। मैं बोल रहा हूँ, आप इसे नोट करना चाहें तो नोट कर सकते हैं। इसमें है कि शिक्षा एवं मनोविज्ञान में संबंध बताइए। तो शिक्षा का प्रत्येक क्षेत्र मनोविज्ञान के द्वारा प्रभावित होता है। स्किनर के अनुसार मनोविज्ञान शिक्षा की आधारशिला है। तो इसमें दो प्रश्न आप कर सकते हैं। शिक्षा मनोविज्ञान के संबंध, शिक्षा का प्रत्येक क्षेत्र मनोविज्ञान के द्वारा प्रभावित होता है। और यदि स्किनर की परिभाषा या यह पूछे किसने कहा मनोविज्ञान शिक्षा की आधारशिला है, तो स्किनर महोदय ने। प्रश्न संख्या अट्ठारह है, वंशानुक्रम एवं वातावरण का अर्थ क्या है? तो प्रजनन प्रक्रिया द्वारा हस्तांतरित होने वाले जैवकीय एवं अन्य गुणों को वंशानुक्रम कहते हैं, जबकि वातावरण के भीतर उन समस्त वस्तुओं को सम्मिलित किया जाता है जो अन्य वस्तुओं को घेर कर उन पर अपना सीधा प्रभाव डालती है। तो आप इसे भी दो ऑब्जेक्टिव टाइप में प्रश्न आएंगे, तो यह जो अति लघुत्तरी टाइप प्रश्न है इनमें से अगर आप चाहें तो तैयार कर लें तो वहाँ पर भी काम आएगा और डिस्क्रिप्टिव में भी काम आएगा। अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या उन्नीस है, किशोरावस्था में सामाजिक विकास का अर्थ बताइए। तो किशोरावस्था में बालकों में सामाजिक संबंध, उत्तरदायित्व और नैतिकता के भावों का विकास हो जाता है। वह सामाजिक कार्यों में भाग लेता है एवं विभिन्न सामाजिक संस्थाओं में कार्य शुरू कर देता है। तो इसे भी तैयार रखें कि किशोरावस्था में सामाजिक विकास का अर्थ होता है यह। प्रश्न संख्या बीस है, वंशानुक्रम व वातावरण के मध्य संबंध लिखिए। तो वंशानुक्रम व वातावरण को पृथक नहीं किया जा सकता, दोनों परस्पर संबंधित हैं। एक का विकास दूसरे के बिना संभव नहीं है। वातावरण ही वंशक्रम को विकसित करता है, लेकिन एक निश्चित सीमा तक। 21 नंबर प्रश्न है, शिक्षण व परिपक्वता में संबंध बताइए। तो शिक्षण एवं परिपक्वता में जो संबंध है, परिपक्वता शिक्षण को प्रभावित करती है और प्रभावी भी बनाती है, यह शिक्षण में सहायक होती है। प्रश्न संख्या 22 है, शिक्षा शब्द के अंग्रेजी अनुवाद की उत्पत्ति किस शब्द से हुई है? तो लैटिन भाषा के एजुकेटम से। आइए ऑब्जेक्टिव प्रश्न को देखें। आधुनिक मनोविज्ञान का अर्थ है, तो आधुनिक मनोविज्ञान का जो अर्थ है वह है व्यवहार का विज्ञान, यानी कि सही उत्तर है आपका ऑप्शन डी। सम्मुख आपके आंसर भी शो कर रहा है। तो आधुनिक मनोविज्ञान व्यवहार का विज्ञान है। आइए और इस अगला प्रश्न देखें, मनोविज्ञान अध्ययनों में किस पद्धति को अपनाया जाता है? तो यहाँ पे दिया हुआ है, सही आंसर है ऑप्शन बी, वैज्ञानिक पद्धति को अपनाया जाता है। प्रश्न संख्या तीसरा है, बहिर्दर्शन विधि विशेष रूप से किस पर निर्भर करती है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी, परीक्षण व निरीक्षण पर। प्रश्न संख्या चौथा है, किस विधि द्वारा बालकों के असामान्य व्यवहार, भावना ग्रंथि और मानसिक रोगों के कारणों का पता लगाया जाता है? तो सही उत्तर है ऑप्शन बी, निदानात्मक विधि। प्रश्न संख्या पाँच है, शिक्षा मनोविज्ञान के अनुसार शिक्षा का केंद्र बिंदु है। तो शिक्षा मनोविज्ञान के अनुसार बाल केंद्रित शिक्षा की बात होती है, यानी कि बाल मनोविज्ञान या शिक्षा मनोविज्ञान के अनुसार शिक्षा का केंद्र बालक होता है। सही ऑप्शन ए है। आइए अगले प्रश्न को देखें। प्रश्न संख्या छह है, वंशानुक्रम व्यक्ति की जन्मजात विशेषताओं का संपूर्ण योग है, किसने कहा? सही उत्तर है ऑप्शन डी, बी एन झा ने कहा। वंशानुक्रम व्यक्ति की जन्मजात विशेषताओं का संपूर्ण योग है। प्रश्न संख्या सातवां है, वंशानुक्रम एवं वातावरण एक दूसरे को सहयोग प्रदान करने वाले प्रभाव हैं तथा दोनों ही बालक की सफलता हेतु अनिवार्य हैं, किसने कहा? सही उत्तर है ऑप्शन बी वुडवर्थ ने कहा। वंशानुक्रम एवं वातावरण एक दूसरे का सहयोग प्रदान करने वाले प्रभाव हैं तथा दोनों ही बालक को बालक की सफलता हेतु अनिवार्य हैं, वुडवर्थ का कथन है। प्रश्न संख्या आठ है, जीवन के प्रथम दो वर्षों में बालक अपना भविष्य की आधारशिला रखता है, यह कथन किसका है? तो यह कथन जो है प्रसिद्ध शिक्षाविद मनोवैज्ञानिक स्ट्रैंग महोदय का है। प्रश्न संख्या नौ है, कल्पना दृष्टि सृष्टि का नायक स्वयं शिशु ही होता है, किसने कहा? एक बार और सुने, कल्पना सृष्टि का नायक स्वयं शिशु ही होता है, किसने कहा? तो सही उत्तर है ऑप्शन सी फ्रायड महोदय ने। प्रश्न संख्या दस है, शैशवावस्था को सीखने का आदर्श काल किसने कहा? तो सही उत्तर जो है वह है ऑप्शन बी वैलेंटाइन ने शैशवावस्था को सीखने का आदर्श काल कहा है और कोल एवं ब्रूस ने बाल्यावस्था को जीवन का अनोखा काल कहा है और किशोरावस्था को स्टेनले हॉल ने संघर्ष, तूफान और तनाव की अवस्था कहा है। तो आप इसे तैयार रखेंगे। आइए अगले प्रश्न को देखें। प्रश्न संख्या ग्यारह है, बुद्धि का अधिकतम विकास होता है। सही उत्तर है ऑप्शन सी किशोरावस्था में। प्रश्न संख्या बारह है, क्रमशः विकास के सिद्धांत के समर्थक हैं। तो क्रमशः विकास के सिद्धांत के समर्थक हैं थॉर्नडाइक भी हैं, हालिंगवर्थ और किंग, यानी ये सभी हैं। प्रश्न संख्या तेरह है, व्यक्ति का मानसिक विकास, व्यक्ति का मानसिक विकास पंद्रह से बीस वर्ष की अवस्था में अपनी उच्चतम सीमा पर पहुंच जाता है, किसने कहा? तो सही उत्तर है ऑप्शन ए वुडवर्थ ने कहा है कि व्यक्ति का मानसिक विकास पंद्रह से बीस वर्ष की अवस्था में अपनी उच्चतम सीमा पर पहुंच जाता है। प्रश्न संख्या चौदह है, विकास मानसिक विकास का संबंध है। तो मानसिक विकास का जो संबंध है संवेदना से भी है, प्रत्यक्षीकरण से भी है, चिंतन से है, यानी इन सभी से है। प्रश्न संख्या पंद्रह है, जन्म के समय बालक में हड्डियों की संख्या होती है। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी, इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, यानी कि दो सौ सत्तर। यहाँ पे देखिए कुछ थोड़ा सा कुछ टेक्निकल फॉल्ट है, सही हो गया। तो इसमें जन्म के समय बालक में हड्डियों की जो संख्या है वह है दो सौ सत्तर, यानी ऑप्शन डी है। आठवां प्रश्न है, किशोरावस्था बड़े संघर्ष, तनाव और तूफान की अवस्था है, किसने कहा? तो सही उत्तर है ऑप्शन सी स्टेनले हॉल, अभी ये बताए हैं। तो मित्रों इतना ही, इसके बाद जल्द से जल्द मैं और जो प्रश्न महत्वपूर्ण है उन्हें मैं बना के आपके समक्ष प्रस्तुत करूंगा। और इसमें जो ऑप्शन जैसे इसमें आपके सामने आंसर दिखाई दे रहा है, किशोरावस्था में बुद्धि का अधिक विकास होता है, क्रमशः विकास के सिद्धांत के सभी विद्वान समर्थक हैं। व्यक्ति का मानसिक विकास 15 से 20 वर्ष की अवस्था में अपनी उच्चतम सीमा तक पहुंच जाता है, किसने कहा? तो वुडवर्थ महोदय ने। मानसिक विकास का संबंध है तो इन सभी से, यानी संवेदना से भी है, प्रत्यक्षीकरण से, चिंतन से, इन सभी से। और जन्म के समय बालक में हड्डियों की संख्या 270। और सोलहवां है किशोरावस्था बड़े संघर्ष, तूफान और विरोध की अवस्था है। तो यह जो कथन है या परिभाषा स्टेनले हॉल का है। तो आज अभी इतना ही, इसके बाद जैसे वक्त मिलेगा मैं फिर महत्वपूर्ण क्वेश्चनों को आपके समक्ष प्रस्तुत करूंगा। तब तक के लिए नमस्कार।